हेलो फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि इमेज को कैसे डिस्प्ले करवाते हैं। तो आज हम सीखेंगे कि जब हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो रिकॉर्ड इंसर्ट होता है, तो सिलेक्ट डॉट पी एच पी हमने जो पेज बनाया था उसमें रीडायरेक्ट कैसे करते हैं। तो मैं अभी मुझे डेटा देखना हो तो सिलेक्ट डॉट पी एच पी में जाके पेज को रन करना पड़ता है local slash P H P slash select dot P H P. अगर मुझे डेटा देखना हो तो select dot P H P page का नाम देके मुझे डेटा देखना पड़ता है। लेकिन मुझे ऐसा करना है कि जो insert dot P H P है उस पर जे, जैसे ही मैं इंसर्ट बटन पर क्लिक करूं तो रीडायरेक्ट कहाँ पे होना चाहिए, सिलेक्ट डॉट पी एच पी पे। तो उसके लिए दो ऑप्शन है। फर्स्ट है फॉर्म एक्शन। फॉर्म एक्शन से हम जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो दूसरे पेज में रीडायरेक्ट होता है। लेकिन यहाँ पर हम फॉर्म एक्शन का यूज़ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि मैं आपको बताता हूँ कि हम फॉर्म एक्शन का क्यों यूज़ नहीं कर सकते। तो हम उसको प्रैक्टिकली देखते हैं। हम माई कंप्यूटर पर जाते हैं, सी ड्राइव में, सैम्प नाम के फोल्डर में, एट्टी डॉक्स में, पी एच पी नाम के फोल्डर में जाते हैं और insert dot P H P को ओपन करते हैं और उसे edit with notepad plus plus करते हैं। हमने insert dot P H P open कर दिया। अब मैं यहाँ पर पहले फॉर्म एक्शन लेता हूँ। Form action is equal to हमारा पेज कौन सा है, सिलेक्ट डॉट पी एच पी। अब फॉर्म एक्शन जब भी यूज करेंगे तो सबमिट बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो सिलेक्ट डॉट पी एच पी पे रीडायरेक्ट होगा। लेकिन हमने इंसर्ट की क्वेरी कहाँ पे रखी है, insert dot P H P में। तो ये जो ये वाला कोड है इंसर्ट का कोड, वो एग्जीक्यूट नहीं होगा क्योंकि वो डायरेक्ट रीडायरेक्ट कहाँ पे कर देगा, सिलेक्ट डॉट पी एच पी में। हम वो भी डेमो करके देख लेते हैं। हम यहाँ पर insert dot P H P में है और सिलेक्ट डॉट पी एच पी में अभी कितने डेटा है वो भी हम देख लेते हैं। अभी हमारे पास 52 रिकॉर्ड्स है। हम यहाँ से इंसर्ट करते हैं, फाइल अपलोड कर देते हैं और इंसर्ट करते हैं। रीडायरेक्ट हो गया सिलेक्ट डॉट पी एच पी में, लेकिन हमारा डेटा इंसर्ट नहीं हुआ क्योंकि हमारी जो इंसर्ट की क्वेरी है वो एग्जीक्यूट नहीं हुई। तो उसका सॉल्यूशन ये है कि हम हेडर लोकेशन का यूज़ करें। हेडर लोकेशन भी फॉर्म एक्शन की तरह जब हम सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो रीडायरेक्ट करने के लिए यूज़ होता है। अब हमें ऐसा करना है कि सबमिट बटन पर क्लिक करते ही रीडायरेक्ट करवाना है। तो ये हमारी इफ इस सेट कंडीशन है। हमें कहाँ पे क्वेरी के नीचे यहाँ पर हेडर लोकेशन लगाना होगा। हेडर लोकेशन लगाने के लिए Header Function है, उसके अंदर ब्रैकेट में सिंगल कोटेस, सिंगल कोट्स में लोकेशन, उसमें पेज का नाम।
इस तरह से हम हेडर लोकेशन डिफाइन कर सकते हैं। अब हम पेज को रन करते हैं। पहले हम इंसर्ट डॉट पी में जाते हैं, यहाँ पे यूज़र नेम डालते हैं, पासवर्ड डालते हैं, एड्रेस डालते हैं, जेंडर, कंट्री डालते हैं, एजुकेशन और फाइल अपलोड करते हैं और इंसर्ट कर देते हैं। रीडायरेक्ट हो गया हमारा पेज। अब 53 रिकॉर्ड्स इंसर्ट होना चाहिए तो वो भी हो गया। तो इस तरह से हम हेडर लोकेशन का यूज करके पेज को रीडायरेक्ट करवा सकते हैं। अगर हमें कुछ प्रिंट करवाना हो तो ये हेडर लोकेशन की जगह पे हम इको करके भी प्रिंट करवा सकते हैं, लेकिन हमें रीडायरेक्ट करवाना है तो हेडर उसके अंदर ब्रैकेट में लोकेशन, लोकेशन में हमें सिलेक्ट डॉट पी एच पी जो हमने पेज बनाया है उसका लोकेशन देना है। तो इस तरह से हम हेडर लोकेशन का यूज कर, कर सकते हैं। Thank you for watching this video.